हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका माई चैनल पर आज हम आपके लिए लेकिया हैं गेहूं के आटे से बनने अला बहुत ही जड़ा चटपटा सा कुर्कुरा सा करा सानास्ता जिसे आप मौनिंग से लेके इमनी तक किसी भी टेम अज़स्ट कर सकते हैं आपकी छोटी मोटी भूग का इलाज करने के साथ साथ आपको ये हल्दी भी रखेगा क्योंकि ये बनने वाला है गेहूं के आटे से और आप इसे हफते बर इस्टोर करके अराम से इंज्वाए कर सकते हैं तो चलिए बनाना सुरू करते हैं उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सुस्क्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को जरू सुस्क्राइब कर लेना साथ ही नौट्पी केसर मेल को आन करना ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नौट्पी केसर मिल पाए सबसे पह सकते लेकिन अगर आप हेल्दी खाना चाहते तो आप इसे सो परसंट मेरी तरह गेहूं के आटे से बनाएंगे तो काफी पाइदे बंद होगा तो यहां पर देखिए आटे को मैंने छान लिया है तो अब चलिए बनाना सुरू करते हैं फटा-फट यहां पर एक कटोरी आटे मिं फोड़ा सा बड़े-बड़े पीसेंस में कट करके डालेंगे और दो से तीन पानी वाश करने के बाद एड आट करेंगे ऐसे नहीं आट करना है यह देखिए थोड़ा सा रफली कट करनें बहुत ज़ड़ा बारी कट करने की ज़ुरत नहीं है और आप इसे हम 2-3 पानी वाश करने के बाद लेकर आते हैं तो यहाँ पर देखिए आलू को मैंने 3-4 पानी अच्छे से वाश कर दिया है अब सिफ हम आलू-अलू डालेंगे पानी नहीं डालेंगे क्योंकि आलू में इतना पानी होता है कि यह खुद ही अपने आप पिस जा तो यहाँ पर मैं एक छोटा चम्मच एड़ करना आपने टेस के कार्डिंग एड़ करना चौथा ही चम्मच हम एड़ करेंगे सुगर जिसको चीनी बोलते हैं शक्कर भी बोलते हैं अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बाक्स में जुरू बताना इससे बहुत ही अच् तो आप सिफ एक ही डालना लेकिन अगर थोड़ा सा स्पाइसी खाते हैं तो यहाँ पर देखिए मैंने दो ग्रीन चिली तोड़ कर डाल दिया है अब बिना पाई डाले हम इसको अच्छे से पीस लेंगे तो पाई डालने की जुरूती इस नहीं क्योंकि हमारा इसके अंद इसको डाला था उसी से यह पिस गया है क्योंकि आलो में खुद का पानी होता है अगर आपको दिक्कत हो तो आप इसमें डही डाल सकते और चाज डाल सकते या फिर डाल सकते पानी का इस्तवाल मत करना क्रणा इसको पीसने के लिए इससे आपका नास्ता काफी तरब अच्छे से गरम करना जलूरी है तो आइल जैसे अच्छे से गरम हो जाएगा हम इसमें एक पिंच दालेंगे और हिंग को हम चटकने देंगे फीलसी के साथ हम इसमें एक टेवल स्पोन तक जीरा डालेंगे छोटा वला और जीरे को हम 10-15 से चटका लेंगे काला नहीं करेंग तो यहाँ पर देखिए प्याज हमारी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने लगी है अब इस श्टेट पर हम इसमें डालेंगे टमाटर जो लाल होना चाहिए जूसी होना चाहिए न आपको इसके बीच निकालने ना ही जूस निकालना है कि德 मांतल डालते हम स्फफ होने तक पकाएंगे इसके लिए थोड़ा साउ मुख डालेंगे त्इसके अन्दब एंगी थोड़ासां नमक डालने चीनल चाहनगे और फटा फट पट मोले जाएंगे में रैप र्गे जाएगे अब इस stage पे हम इसमें डालेंगे लहसुन की कलिया जो हमने 5 डाली है अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसको हटा सकते हैं अगर आप प्याज भी नहीं खाते तो बिना प्याज के भी बना सकते हैं आप सिर्फ टमाटर का इस्तमाल करना डियर तो यहां पे हम सारी चीजों के साथ मिलाकर भूनेंगे ताकि अच्छा सा टेश्ट निकल कर आए तो यहां पर यह देखिए सारी चीज़ा हमारी बिल्कुर अच्छे से बुन गई है तो यहां पर यहां पर यहां को हम सिर्फ 10-15 सेकंड ही बूनेंगे क्योंकि इसे हमें कुक्क नहीं करना है इ हमारी बिल्कुर अच्छे से बुन गई है अब इसमें डालेंगे सॉफ मोटी अली इससे बहुत ही अच्छा टेश्ट और खुजबू आएगी तो यहां पर मैंने हाफ टी स्पून इस्तेमाल किया है अगर आपके पास सॉफ ना हो तो आप इसकी जगा पर नारीब के बुर बूरना था इसी हमने इसे सबसे लाश्ट में डाला है यहां पर देखिए मोंफली हमारी हल्केल किसी सॉफ्ट हो गई है बस इतना ही हमें इसे पकाना है अब इसको हम हलका सा ठंडा होने का वेट करेंगे तो यहां पर देखिए इतना ठंडा हो गया कि हम इसे छूपा रहे बहुत ज़रा ठंडा करने की कोई ज़रूरत नहीं है अब हम छोटा अला मिक्सिका जाल लेंगे उसके अंदर हम इसको टास्पर करेंगे सारा का सारा जब यह हलका सा गरम होगा तभी आप इसको पीछेंगे तो इसका टैक्श्वर बहुत ही अच्छा आएगा तो यहां पर हम 3-4 चमश पाणी डालेंगे ताकि इसे पीछने में आसानी हो अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला हाफ टी स्पून तर जिससे बहुत यह च्छा चटपटा सा फ्लेवर आएगा अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप नेबू के रसका पिस्तमाल कर सकते है अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक टेबस्पून तेक ग्रेटर नारियल इसको नारियल का बरादा भी बोलते हैं यह आपको किसी भी स्वाप आसानी से मिल जाएगा आप चाहें तो इसकी जगा पर फ्रसवाला नारियल भी इस्तमाल कर सकते हैं आप इसको हम कवर कर कर दिंगे और बिरकुर्र सको फीछलेंगे तो चलिए इसको फीच के लिएक है फिर आपको दिखाते हैं तो यहाँ पर देख के मैं इसको अच्छले से अल्य कि छीआ यह हैं यह ऑग आप लोग देख सकते हैं कितना बहतरीन आया है अब चलिए तड़का लगाते हैं तो यहां देखिए आ गए हैं वापस से वही पैन की तरफ अब इसमें हम डालेंगे एक टेबर स्पून तक ऑईल आप घियो बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसको अच्छे से गरम कर हमारा अच्छे से गरम होगे आप इसमें हाफ टी स्पून तक हम जीरा डालेंगे चौथाई चब में छेंग जाएगी आप इसमें हम डालेंगे कड़ी लिस यानि कड़ी के पत्ते जिसको मीठी नहीं भी बोलते हैं यहां पर मैंने दस से पंदरा लिये हैं जिससे बहुत अच्छे से तड़का हमारा पकेगा उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा तो तड़का हमारा बिल्कुल अच्छे से पक गया है जलाना रही है अब चली आइड करते हैं तो यह देखिए हम तड़का फटाफट एड कर देंगे और तरका लगाने के बाद चटनी का जो लुक ह है वह भी बहुत ही अच्छा हैगा खुस्बू और टेस्ट भी बढ़ जाएगा चली आपको करीश से दिखाते हैं यह देखिए बढ़ियां से हमारी चटनी रेडी हो चुकी है जिसे आप किसी भी नास्ते के साथ सर्फ करेंगे तो उसका टेस्ट बिल्कुल दुगना हो ज देखें मैंने एक बड़े साइच का बरतले लिया है अब हमने जो घोल बनाके रखा था उसको हम इसके अंदर टास्पर करेंगे अब इसमें सिर्फ एक चुटकी हींग डालेंगे जिससे बहुत अच्छी खुस्बू आईगी और नास्ते को बचाने मदद मिलेगी अब इस तक साबू जीरा जिससे बहुत ही अच्छा लुक आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा एक चमज भर कर चाट मसाला जिससे नास्ता चटपटा बनेगा अगर आपके पास चाट मसाला नहों तो आप इसकी जगा पर ड्राय आमचुर पॉर्डर यानि खटाई का बेश स्वां कर सकते हैं अब इसमें हम डालेंगे एक शबाज स्कते हैं तो हमसी नहीं ही डालें ऐब ज्युदा आप सिकाते हैं 25 होम्मेड है चला मेरा मजह फीर अच्छ प्रेस्ट आएग एगा बेस्ध्य मिश्द आक्षा निया नहीं सब्सक्र्ली काफी हड़ा नारें के चाром अगर आप लोग इतना हरा दन्या नहीं खाते तो आप इसको कम कर सकते हैं या फिर आप इसकी जगा पर पुदीनी का इस्तमार कर सकते हैं अब इसमें लाश्ट में डालेंगे एक टेबे स्पून तक चावल काटा और यह साटे को आप घर में कैसे तयार कर सकते हैं इसकी जो आप इसे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी वहां से आप लिंक पे जाकर इस वीडियो को देखने ना वहां पर आपको पता लग जाएगा अब इस पर हम लाश्ट में थोड़ा सा ऑईल डालेंगे जिसको हमने हलका सा गरम करके लिया है एक छ सॉक्ट हो जाएगा लेकिन अगर आप इसमें एक बड़ा टेबल स्पून तक चावल कार्णा डाल देंगे तो आप इसे हफ्ते भर भी रखेंगे तब भी क्रिस्पी रहेगा तो यहां पर देखिए टेक्स्चर इस तरीके से होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा हमारा बै प्यारे प्यारे से गोल गोल से बनेंगे और डालते ही तुरन चलानी की ज़रूरत नहीं है थोड़ी देर बाद यह जब अपने आप उपर आ जाएंगे तब इसको हम टर्ण करेंगे यह देखिए इस तरह से आपको बनाना है आप इसे जिस साइज में बनाना चाहिए बना जाए तो एक बार में इतना ही डालना है जितना की पलटने में दिक्कत ना हो और आप चाहें तो छोटे कर्ची से भी बना सकते हैं यहां पर देखिए इसको हम एक से दो मिन तक धीमी-धीमी आज पर पकले देंगे फिर्टाइन करेंगे तो यहां पर देखिए दो मिनट हो चुका है टोटल आपको चार मिनट का टाइम लगेगा इसे पकाने में अब यह रेख से इतना बड़िया तरीकत है हमारा यह क्रिस्पी बन गया है अब इसको आप इस तरह से रखना ताकि थोड़ा सा एश्टा तेल है वह वापस चला जाए और आप इसको रख दीजिए यह रेखिए कितना बहतरीन इसका रिजर्ट आया है दुबारा बनाने के तेल को फिर से गरम करेंगे तो यहां पर देखिए तेल गरम हो चुका है अ अच्छा सा से पाएगा और नीचे से जाके डालना बिल्कुल करीर से लेकिन हाथ बता अंदर डाल देना यह देखिए इस तरीके से थोड़ा सा दूरी दूरी पे डालना ताकि चिटके ला और आप इसको हम पहले वाले की तरह बना लेते फिर आप से अप्रायर बंकर इससे दिखा देतने यह देखिए कितना बड़िया तरीके से जाली दार बना है कि हमने इसको रेष्टिर का टाइम दिया था यह देखिए देखने कितना क्रिस्पी है और सारे ही हमारे क्रिस्पी बने हैं तो क्रिस्पी है तो इसका मतलब यह नहीं कि अंदर से हाट है से बुझरुक नहीं खा पाएंगे अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है जाली दार यह रेखिए और इस चटनी के साथ जब आप इसे खाएंगे तो आपको मज़ा हिया देगा कैसी लगी आपको यह रेस्पी और चटनी की रेस्पी कैसी लगी कमेंट बॉक से जरू बताना रेस्पी में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दिना सेयर कर दिना अगर आप हमारी चेनल पर ने हैंतर नोट्विकेस्ट मेंट मिलओं का अंकरना ताकति जैसे वीडियो अफ्लोट शर मिल पाए झाल झाल